जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए पहला शमूएल अध्याय 26 आयत 12 First Samuel chapter 26 verse 12 आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। तब दाऊद ने भाले और पानी की सुराही को शाऊल के सिरहाने से उठा लिया और वे चले गए। किसी ने इसे ना देखा और ना जाना और ना कोई जागा, क्योंकि वे सब इस कारण सोए हुए थे कि यहोवा की ओर से उनमें भारी नींद समा गई थी। लास्ट लाइन को एक और बार पढ़ना चाहती हूँ। वे सब इस कारण सोए हुए थे कि यहोवा की ओर से उनमें भारी नींद समा गई थी। इस आयत को समझने के लिए इसका संदर्भ को जानना जरूरी है। पहला शमूएल 26वीं आयत से लेकर जब हम पढ़ते हैं, पहली आयत से पढ़ते समय वहां पर लिखा है कि शाऊल राजा को पता चला कि दाऊद हकीला नामक पहाड़ पर है और इसलिए शाऊल उठकर इज़राइल के तीन हजार योद्धा को संग लेकर दाऊद को खोजने निकल पड़ते हैं। शाऊल को लगता है कि दाऊद मेरा दुश्मन है और इसलिए शाऊल लोगों को साथ लेकर जाता है ताकि दाऊद को पकड़े और उसको खत्म करे। और जब दाऊद ने देख लिया कि शाऊल और शाऊल के लोग आ चुके हैं, दाऊद ने वो जगह देख लिया था, तो रात को दाऊद अपने साथ अभिषेक को भी लेता है। अभिषेक दाऊद के साथ का एक इंसान है और वो लोग दोनों शाऊल जहां लेटा था वहां पर वो लोग चले जाते हैं। अब शाऊल के साथ तीन हजार लोग हैं, लेकिन रात का समय होने के कारण सबके सब सोए पड़े हैं। अब दाऊद और साथ में अभिषेक जाकर वहां शाऊल राजा के सिरहाने से भाला को निकालता है और साथ में पानी की सुराही को, एक पानी का जग था वो भी लेकर वो लोग दोनों वहां से निकल पड़ते हैं। यहां पर तीन हजार योद्धा, इनका जिम्मेदारी है कि वो लोग राजा को बचाएं, राजा की सुरक्षा करें, लेकिन सबके सब सोए हुए हैं। मेरे प्रियो, जरा सोचिए, अगर इनमें से एक भी जगा हुआ होता और दाऊद और साथ में अभिषेक आया तो वो सबको जगा लेता और दाऊद और अभिषेक का वहीं पर अंत हो जाता। लेकिन परमेश्वर यहाँ पर दाऊद को बचाना चाहा। क्यों? क्योंकि दाऊद प्रभु के मन के अनुसार का एक व्यक्ति है। वो प्रभु के सामने सही जीवन को बिता रहा है, उसका मन शुद्ध है। वो चाहता तो शाऊल को खत्म कर सकता था, लेकिन वो नहीं कर रहा है। वो बोल रहा है, मैं प्रभु के अभिषेक पर मेरा हाथ कैसे उठाऊं। देखिए, उसका मन कितना साफ है, उसके हाथों का कार्य कितना साफ है। और इसीलिए परमेश्वर दाऊद को बचाता है, क्योंकि वो एक पवित्र जीवन को जी रहा है। और परमेश्वर दाऊद को कैसे बचाता है?
परमेश्वर शाऊल और शाऊल के साथ के तीन हज़ार योद्धा के आँखों में नींद भर देता है। सबके सब सो जाते, किसी को भी पता नहीं चलता है कि दाऊद आता है और राजा के पास आता है, भाला और पानी का जग लेकर जाता है। मेरे प्रियो, परमेश्वर का कार्य कितना अद्भुत है। परमेश्वर दाऊद को बचाने के लिए राजा और लोगों को सुला दिया। एक और एग्ज़ाम्पल आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ और वो हम लोग एस्तेर के किताब में पढ़ सकते हैं। एस्तेर के किताब छठवां अध्याय और पहली आयत, यहाँ पर हम शरेश राजा के बारे में पढ़ते हैं। पहली आयत में इस प्रकार लिखा है, एस्तेर सिक्स वन, उस रात राजा को नींद नहीं आई। देखिए, यहाँ पर एक दूसरा राजा है जिसको नींद नहीं आ रही है। क्यों प्रभु ने उसके नींद को उड़ाया? क्योंकि परमेश्वर मोर्देकाई को आदर करना चाह रहा था। मोर्देकाई ने राजा को बचाया था और ये बात राजा नहीं जानता था। और वहाँ पर ऐसा एक परिस्थिति हो रहा था जहाँ पर हामान और हामान के साथ के लोग मोर्देकाई को खत्म करना चाह रहे थे। लेकिन परमेश्वर जानता है कि मोर्देकाई व्यवस्था के लिए खड़ा है, वो प्रभु के वचन के अनुसार चल रहा है और इसलिए मोर्देकाई को बचाने के लिए परमेश्वर राजा के नींद को उड़ा देता है। मेरे प्रियो, एक जगह में हमने पढ़ा कि परमेश्वर शाऊल राजा को सुलाता है ताकि दाऊद को सुरक्षा मिले, और दूसरे जगह पे हमने पढ़ा कि परमेश्वर शरेश राजा के नींद को उड़ा देता है ताकि प्रभु का दास मोर्देकाई को आदर मिले। हमारा परमेश्वर कितने अद्भुत तरीके से काम करता है। दानियल की किताब छठवां अध्याय और अठारहवीं आयत, डैनियल सिक्स वर्स एटीन में हम पढ़ते हैं, वहाँ पर दारा राजा को नींद नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि दानियल शेरों की मांद में है और परमेश्वर वहाँ पर एक अद्भुत कार्य कर रहा है, दानियल को बचा कर रखा है। और परमेश्वर चाहता है कि दारा राजा परमेश्वर की महिमा को वहाँ पर देखे। उस रात को वो इतना बेचैन था कि उसको नींद नहीं आया। मेरे प्रियो, हमारा परमेश्वर का काम करने का तरीका अद्भुत है। आज अगर कोई परिस्थिति आपके खिलाफ है, कोई लोग आपको गिराना चाहता है, कोई लोग आपके बारे में बुरा बुरा बातें फैला रहे हैं और आप निराश हो रहे हैं, हताश हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि प्रभु मुझे उठना चाहिए था लेकिन लोग मुझे गिरा रहे हैं, मेरे ऑफिस में मुझे प्रमोशन मिलना चाहिए था, यहाँ पर लोग मेरे खिलाफ काम कर रहे हैं। मेरे प्रिय भाई और बहन, एक बात हमें समझना है कि हमारा परमेश्वर लोगों की नींद को उड़ा भी सकता है और लोगों को नींद दे भी सकता है। क्यों? ताकि अपने लोगों को परमेश्वर आदर दे, अपने लोगों को परमेश्वर सुरक्षा दे, अपने लोगों के द्वारा परमेश्वर अपनी महिमा को दिखाए।
और वचन में क्या लिखा है? भजन संहिता 121 और चौथी आयत, साम्स 121 वर्स 4 में लिखा है कि हमारा परमेश्वर ना सोता है ना ऊँगता है। हमारा प्रभु को नींद नहीं है, लेकिन हमारा परमेश्वर नींद पर भी नियंत्रण को रखता है। भजन 84 के 11 में लिखा है, जो खरी चाल चलते हैं उनसे वो कोई अच्छी वस्तु रख ना छोड़ेगा। मेरे प्रियो, अगर हम प्रभु के सामने खराई के साथ चलते हैं तो परमेश्वर हर एक भली वस्तु, अच्छी वस्तु से हमें तृप्त कराएगा। तो आज हमें क्या करना है? हमें आदर के पीछे भागना नहीं है, हमें स्थान पदवी के पीछे भागना नहीं है। हमारी जिम्मेदारी ये है कि हमारा जीवन को पवित्र रखे, प्रभु को भावता हुआ एक जीवन को जिए। हमारा आराधना, हमारा प्रार्थना, हमारा बाइबल अध्ययन अनुशासन के साथ हम करें। हमारा हृदय प्रभु के सामने शुद्ध रहे, हमारा हाथों का कार्य प्रभु के सामने शुद्ध रहे। हम हमारे जीवन को जिए तो प्रभु हमारे जीवन के लिए सारे रास्ते को खोल देगा। प्रभु सही समय पर आदर भी भेज देगा, परमेश्वर सही समय पर सुरक्षा भी देगा, प्रभु सही समय पर आपके द्वारा प्रभु की महिमा को भी प्रकट कराएगा। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए धन्यवाद करते हैं प्रभु। आपका वचन प्रभु आज हरेक के जीवन में कार्य कर रहा है, इसलिए मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी। जो निराश है, जो हताश है, अपने जीवन की परिस्थिति को देखकर प्रभु वो लोग रो रहे हैं, मैं प्रार्थना करती हूँ ये वचन आज उनको हिम्मत और बल देने पाए परमेश्वर पिता। प्रभु जी, आप राजाओं की नींद को निकालता है और राजाओं को नींद भी देता है। प्रभु आप सारी बातों पर नियंत्रण रखता है, इसलिए धन्यवाद। आप वचन सुनने वाले हर एक भाई और बहन के जीवन में मदद करेगा, इसलिए धन्यवाद कि हर एक पवित्र जीवन जिए, आत्मिक बातों में ध्यान दे, आत्मिक बढ़ोतरी की ओर बढ़े परमेश्वर, ऐसे कार्य आप कर रहे, इसलिए धन्यवाद परमेश्वर पिता। प्रभु आप सही समय पर आप इनके जीवन में आदर और आशीष और हर एक प्रकार के भली वस्तु देगा, इसलिए मैं धन्यवाद करती हूँ। आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। God bless you all. जय मसीह की।